Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है Phimosis. स्पेशली Phimosis जो बच्चों में होता है, मैं आपको बताऊँगी कि इसका रीज़न क्या है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज और साथ ही साथ कुछ मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर Phimosis क्या होता है? तो Phimosis एक कंडीशन है जिसमें फोर स्किन काफ़ी ज़्यादा टाइट होती है और वो रिट्रैक्ट नहीं होती है, नीचे की तरफ नहीं खींचती है। इसी कंडीशन को हम लोग Phimosis कहते हैं। Phimosis बच्चों में बहुत ही ज़्यादा कॉमन होता है। ऐसा देखा जाता है कि 50% बच्चों को ये कंडीशन होती है और जब वो बड़े होने लग जाते हैं तब तब ये कंडीशन अपने आप क्योर होती है। लेकिन कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी ये कंडीशन ठीक नहीं होती है और उन्हें एडल्टहुड तक ये कंडीशन होती है, उनकी जो फोर स्किन है वो टाइट रहती है। जब मेल चाइल्ड का जन्म होता है तो उनका जो फोर स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा टाइट होती है, इंटैक्ट रहती है। जैसे जैसे बच्चों की एज बढ़ती है उनकी फोर स्किन अपने आप थोड़ी सी लूज़ होने लग जाती है। ऐसा देखा जाता है कि दो से छः साल तक के जो बच्चे हैं उनका फोर स्किन अपने आप लूज़ होती है और स्किन नीचे की तरफ आने लग जाती है। पेरेंट्स भी क्लीनिंग करते हैं तो स्किन खुलने लग जाती है और स्किन नीचे की तरफ रिट्रैक्ट होती है। लेकिन कई बार ऐसा देखा जाता है कि बच्चे जब छः साल के हो जाते हैं उसके बाद भी उनकी फोर स्किन टाइट रहती है, वो नीचे की तरफ रिट्रैक्ट नहीं होती है। और वन परसेंट मेल चाइल्ड ऐसा होता है जिनको सिक्सटीन ईयर तक Phimosis की कंप्लेन रहती है, उनकी जो फोर स्किन है वो नीचे की तरफ नहीं आती है और फोर स्किन टाइट रहती है। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी बच्चे को ये कंडीशन है तो उसमें आपको क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि जो फोर स्किन है वो बहुत ज़्यादा टाइट होती है और उसको आप नीचे की तरफ खींचोगे तो वो नहीं जाएगी। काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, फोर स्किन में स्वेलिंग हो सकती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि बच्चों को फोर स्किन में क्रैक्स भी होने लग जाते हैं और ऐसे बच्चों को फोर स्किन टाइट होने की वजह से यूरिनेशन में प्रॉब्लम होती है। जब वो टॉयलेट करते हैं तो वहाँ पे उन्हें स्वेलिंग हो सकती है। अब मैं आपको कुछ homeopathic medicine बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप एंटीम क्रूड थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप पेट्रोलियम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा आप थूजा थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन इस कंडीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। सो फ्रेंड्स, ये था Phimosis इन चाइल्ड। मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं और कुछ homeopathic medicine जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.